नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं cuet Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग को बेसब्री से इंतज़ार था कि sir BA arts and social science का कट ऑफ कब लेकर आएंगे, क्योंकि हम लोगों ने जो इससे पहले कट ऑफ पे डिस्कस किया था वो था 450 पे, ठीक है। बाद में हम लोग को पता चला कि ये 450 नहीं होगा, ये 350 होगा, यानी अब आपको 350 में ही मार्किंग करना है कि आपका एडमिशन होगा कि नहीं होगा। तो फाइनली आज इस वीडियो में हम लोग इस एक ऑफिशियल पैटर्न पे चेक करेंगे कि क्या पॉसिबिलिटीज़ है आपके एडमिशन की। ध्यान दीजिएगा, मैं टोटल 1 से 5 राउंड तक के पॉसिबिलिटी चेक करने वाला हूं आज, समझ रहे हो मेरी बात? मतलब भाई 1 से 5 राउंड तक मार्क्स कैसे डिक्रीज हो रहा है, क्या पॉसिबिलिटीज बन रही हैं एडमिशन के, इन सभी चीज़ों पे आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। ध्यान दीजिएगा, cuet 2023 के लिए है, अनऑफिशियल वीडियो है, लेकिन एनालाइज्ड है on the basis of previous year official cut off list. Okay, ध्यान दीजिएगा भाई, मेरे पास लास्ट ईयर के पूरे 10 राउंड के कट ऑफ्स हैं, पूरे अफिलेटेड हो चाहे पेड हो चाहे रेगुलर हो, सब ऑफिशियल कट ऑफ लिस्ट मेरे पास है। और इस बार यानी 23 का जो ऑफिशियल लिस्ट होगा वो भी मेरे पास होगा। सो ध्यान दीजिएगा कि आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, क्योंकि जब ये लिस्ट आना शुरू हो जाएगा राउंड वाइज, ठीक है, आर्ट्स का हो चाहे सोशल का हो चाहे बीकॉम हो चाहे बीएससी हो एमए हो, कोई भी कोर्स हो, तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ फर्स्ट राउंड में कितना चल रहा है, सेकंड राउंड में कितना चल रहा है, थर्ड राउंड में कितना चल रहा है, जिससे कि आप पॉसिबिलिटीज अपना चेक करते रहो टाइम टू टाइम। ओके, चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। शुरू करने से पहले ही आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप इसे पहले लाइक कर लो, ठीक है, क्योंकि आपको ऐसे वीडियो यूट्यूब पे नहीं देखने को मिलेंगे, आप खुद ही देख लेना। मैं आपको जो चीजें आज बताने वाला हूं ऐसे फुल प्रूफ वीडियोज आपको नहीं देखने को मिलेंगे। सो प्लीज पहले ही लाइक कर लो इस वीडियो को, सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि आपका कोई भी अपडेट मिस नहीं होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले हम लोग मार्किंग को देख लेते हैं। मार्किंग मतलब यह है कि आपका जो मेरिट है वो कंसिडरेशन ऑफ मार्क्स क्या है। 2022 में हम लोगों ने देखा था कि जो जीटी था, ठीक है, यानी जनरल टेस्ट था, उसमें 60 क्वेश्चंस आए थे, जिसका मार्किंग हो जाता है 300। लैंग्वेज 40 क्वेश्चंस, जिसकी मार्किंग हो जाती है लगभग 200, ठीक है। ये लगभग आपका 100 क्वेश्चंस का कुछ बन रहा था। लेकिन उन्होंने क्या किया, बीएचयू ने क्या किया, बीएचयू ने क्या किया, इस लैंग्वेज को 50% ही कंसीडर किया। यानी कोई बच्चा अगर 180 पाता है तो ये 180 कंसीडर किया जाएगा एज अ 90 मार्क्स, यानी 90 मार्क्स ही कंसीडर किया जाएगा। और जीटी का पूरा तो टोटल उस समय आप देखोगे तो ये हो जाएगा, मैं इसको 100 कर लेता हूं, इसको ये, तो ये 400 का कुछ ऐसे बनेगा, ठीक है। 500 ना बन के कितना बनेगा, 400 समथिंग का कुछ बनेगा। अगर हम लोग 2023 का देखें, ठीक है, 2023 का देखें तो आपके पास जीटी लगभग कितना है, 50 क्वेश्चन और लैंग्वेज 40 क्वेश्चन। जीटी का हम लोग का तो पूरा 250 कंसीडर किया जाएगा, ठीक है, लेकिन लैंग्वेज का फिर वही लास्ट ईयर का पैटर्न हो जाएगा कि वो 50% ही कंसीडर करेंगे और इस तरीके से आपका 350 मार्क्स का ही हो जाएगा इस बार का पेपर। अब हम लोग को ये पॉसिबिलिटी चेक करनी है कि 350 में कितना नंबर लाने पे हमें एडमिशन की पॉसिबिलिटी बनने लगती है एफएमसी में एंड एमएमवी में।
आपको मैं बता दूं कि हम लोग सबसे पहले सीट भी जान लेते हैं, ठीक है। सीट इसलिए जानना जरूरी है जिससे कि कम से कम आप एक लंबी सांस ले सको कि हाँ हमारे पास सीट पर्याप्त है। देखो हम लोग जब इलाहाबाद की बात करते हैं तो इलाहाबाद में भाई हज़ारों की संख्या में सीट है, लेकिन BHU की जब बात करते हैं तो वो सीटें थोड़ी कम नज़र आती हैं। थोड़ा सा अगर सीट पे नज़र डालें तो ये सीटें भी कम नहीं है। 2400 सीट आर्ट्स के लिए, 2000 सीट सोशल के लिए, प्लस पेड सीट, उसके बाद सुपर न्यूमेरी सीट, यानी सुपर न्यूमेरी मतलब क्या होता है, स्पोर्ट्स कोटा का, एम्प्लाई वार्ड का, ये बहुत सारी सीटें ऐड होती हैं। एडमिशन के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। खासकर इस वीडियो को लड़कियां जरूर देखें भाई, लड़कियां जरूर देखें, क्योंकि उनके लिए तो सीट की पूरी भरमार है। आप बिलीव नहीं करोगे, लास्ट में मैं आपको ऐसे ऐसे नंबर बताऊंगा, उस पर आपके एडमिशन की पॉसिबिलिटीज बनेगी, ठीक है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं आपके कट ऑफ लिस्ट के बारे में। आप देख रहे होंगे कि मैं यहां पे बात करने वाला हूं general, OBC, SC, ST and EWS, ठीक है। फर्स्ट राउंड कट ऑफ की अगर बात करें तो देखो फर्स्ट राउंड में आते हैं टॉपर्स, ठीक है, जिसमें कि टॉप 100 टॉपर्स लगभग होंगे, जो कि BHU को ही अपना एडमिशन एज अ प्रायोरिटी मान के चलेंगे। क्योंकि देखो आपके पास एडमिशन के लिए एक बात यहाँ पे ध्यान में रखो कि BHU, ठीक है, AU, हाँ तो मैं ये बता रहा था कि BHU, AU, DU ऐसे बहुत सारे कॉलेजेज हैं जहाँ पे बच्चों की प्रायोरिटी है एडमिशन लेने का। तो ये बच्चे पता है, ये बहुत बच्चे डिस्ट्रीब्यूट होते रहेंगे। ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा लाखों बच्चे जो हैं वो बस BHU ही आना चाहते हैं। बच्चे हर यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं भाई, BHU में जाना चाहते हैं, इलाहाबाद भी जाना चाहते हैं, DU में भी जाना चाहते हैं। तो इनकी पॉसिबिलिटीज एडमिशन के कई सारे यूनिवर्सिटीज में। यही रीजन है कि ये जो राउंड्स हैं ये टॉपर के अकॉर्डिंग खुलेगा जरूर, लेकिन इंड टॉपर के अकॉर्डिंग नहीं होने वाला है, ठीक है। देखो अब जनरल का अगर हम लोग फर्स्ट राउंड में पॉसिबिलिटी चेक करें तो लगभग 310 यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। ओबीसी का देखें तो 300, एससी का देखें 290, एसटी का देखें 260 और ईडब्ल्यूएस का देखें तो 305 के आसपास, 305। बीच में मैंने यहाँ पे second, third and fourth round जो है वो स्किप किया हुआ है, क्योंकि उसमें जो डिक्रीजिंग नंबर है वो ओनली 5 10 5 10 ऐसे करके डिक्रीज होता रहता है। फाइनली हम लोग आते हैं फिफ्थ राउंड। मैंने फिफ्थ राउंड इसलिए लिया है क्योंकि फिफ्थ राउंड के बाद शुरू हो जाता है, रेगुलर राउंड चलेंगे लेकिन इसी के साथ पेड भी शुरू हो जाता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे लास्ट कर दिया है। और ये एफएमसी एमएमबी का था, ध्यान दीजिएगा, आप मुझे कमेंट करोगे तो मैं एफिलेटेड का और पेड का ला दूंगा टोटल 10 राउंड तक, जो कि आपके टोटल एक बार में लास्ट वीडियो के साथ पूरा कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। फिफ्थ राउंड में देखें तो ये घट के 250 यानी 250 हो जाता है, ओबीसी के लिए 240 हो जाता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखें एसटी के लिए, एससी के लिए तो 220, एसटी के लिए 180, ईडब्ल्यूएस के लिए 245 यानी 245। ये अभी फिफ्थ राउंड तक जो सीटें आपकी टोटल खत्म हुई हैं वो देखो बस एमएमबी और एफएमसी की हुई है, ध्यान दीजिएगा एमएमबी और एफएमसी का हुआ है। अभी भी हमारे पास सोशल बाकी है। ये जो कट ऑफ है ये आर्ट्स का है। सोशल में बस इसमें पांच से दस नंबर का अंतर आता है। आप इसको सोशल एज भी कंसीडर कर सकते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सोशल के लिए कंसीडर नहीं कर सकते, आप इसको सोशल के लिए भी कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग सीटों का डिस्ट्रीब्यूशन देखें, मान लो मान लेता हूं कि इसी कट ऑफ पे आपका सोशल भी जो है वो एंड हो रहा है फिफ्थ राउंड तक, ओके। तो हमारे पास अभी भी एफएमसी एमएमबी का ही बस आर्ट्स और सोशल का जो सीट है वो खत्म हुआ है। हमारे पास अभी भी 2000 से ज्यादा सीटें कम से कम होंगी, अभी मुझे काउंट करना पड़ेगा, लेकिन ये 2000 से ज्यादा ही सीटें होंगी, ध्यान दीजिएगा। अभी हमारे पास ये कट ऑफ बहुत नीचे जाने की उम्मीदें हैं। आप मुझे कमेंट करना, मैं डीएवी, एएमपीजी, वीसीडब्ल्यू, वीके जितने भी एफिलिएटेड कॉलेजेज हैं और खासकर एफएमसी एमएमबी का पेड सीट का भी अभी, क्योंकि पेड सीट पे थोड़ा मोड़ा भी ये कट मेंटेन रह सकता है, तो उनका वीडियो मैं आपको दे दूंगा, आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं एक नंबर लिख रहा हूँ, ये नंबर आपके न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए काम आएगा, ठीक है। ये नंबर जो है ये पंचानवे उन्नीस अड़तीस बत्तीस बहत्तर, यहाँ पे आप न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हो न्यू सेशन के लिए, यानी 2024 के लिए आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। साथ ही साथ इस नंबर से आप हमसे जुड़ भी सकते हो, अपना नेम और अगर कोर्स लिख के अगर आप रख दोगे तो आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशंस वगैरह के लिए स्टेटस पे ऐड कर लिया जाएगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि व्हाट्सअप करने का जो मैनर है वो है नेम एंड कोर्स और अपनी प्रॉब्लम, और आपको 24 आवर्स में सेव करके ऐड कर लिया जाएगा। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please everyone do like and do share, subscribe this channel, like this video. Please आपको माइंड में ध्यान रखना है कि ये अनऑफिशियल कट ऑफ है, तो ऐसे में ये कट ऑफ ऐसा नहीं है फुल प्रूफ्ड है जो मैंने बोल दिया पत्थर की लकीर है। हाँ, पॉसिबिलिटीज इस नंबर पे एडमिशन के हैं और इससे कम पे भी हैं, ठीक है, इससे कम पे भी हैं। खासकर ये जो कैटेगरीज हैं एस टी, एस सी, इन सब लोगों के लिए तो और ज़्यादा बेनिफिशियल है। पीएच के बच्चे मुझे कमेंट करेंगे तो पीएच का जो रिजर्वेशन होता है वो थ्री परसेंट ही होता है, ठीक है, थ्री परसेंट होता है। तो थ्री परसेंट बच्चों के लिए जो कट ऑफ है वो डिपेंड करता है कि इस साल बच्चे पीएच वाले कितने आ रहे हैं। अगर बहुत ज़्यादा आएंगे तो कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, बहुत कम आएंगे तो डेढ़ सौ दो सौ पे भी इनके एडमिशन की पॉसिबिलिटीज बनने लगती हैं। मुस्कुराते रहिए, बहुत सारी शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट. और जल्दी कमेंट करिए कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस पे चाहिए तो मैं आपको बना के देता हूँ, ठीक है। ओके, हर हर महादेव।